हेलो वेलकम यू ऑल आज है इकतीस जुलाई और आप सभी के लाए हूँ फिर से एक इंपॉर्टेंट वीडियो। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के क्वार्टर वन के नतीजे आ चुके हैं, साथ में ये जो रिजल्ट्स आए हैं मार्केट आवर में आए हैं। स्टिल एसबीआई में हमारे को रैली मिस होते हुए देखने को मिली, तो आपके साथ इसके रीजंस भी रखना चाहूँगा और साथ में क्वार्टर वन के नतीजे भी डिस्कस करना चाहूँगा। तो आप देखोगे तो टोटल इनकम जो कंपनी की रही है इन स्टैंड अलोन रिजल्ट्स, तो आप देखोगे quarter to quarter basis decline हमारे को देखने को मिल रहा है लगभग 1600 करोड़ का बिटवीन जून एंड मार्च के बीच में। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करेंगे तो इनकम सिग्निफिकेंटली लगभग चार हज़ार करोड़ के आसपास इंक्रीज होते हुए नजर आई है। वहीं अगर इनके साथ एक्सपेंसेस देखेंगे तो एक्सपेंसेस इस बारी फिफ्टी सेवन पॉइंट नाइन करोड़ के इनके एक्सपेंसेस रहे हैं, जो year on year basis significantly अच्छे से मैनेज होते हुए देखने को मिल रहे हैं। आप देखोगे जब यहाँ पे इनकी इनकम सेवेंटी पॉइंट सिक्स करोड़ थी तो इस बारी सेवेंटी फोर पॉइंट फोर करोड़ थी, तो सिग्निफिकेंस इंक्रीज हुआ था, डेफिनेटली बात है। पर एक्सपेंसेस देखोगे, एक्सपेंसेस अच्छे से मैनेज किए, एक्सपेंसेस ऑलमोस्ट उतने ही हमारे को देख रहे हैं, इक्विवेलेंट ही देखने को मिल रहे हैं। और जहाँ क्वार्टर टू क्वार्टर लगभग एक हज़ार छः सौ करोड़ की इनकी लगभग इनकम डिक्लाइन हुई थी, वहीं एक्सपेंसेस में अगर हम देखेंगे तो 57 और 60 मतलब 3 पॉइंट्स का हमारे को ऑलमोस्ट डिफरेंस देखने को मिल रहा है, ऑलमोस्ट 2.1 का, मतलब एक्सपेंसेस क्वार्टर टू क्वार्टर भी अच्छे से मैनेज होते हुए हमारे को देखने को मिले हैं। और वहीं अगर इनके प्रोविजंस अदर देन टैक्सेस की अगर हम बात करें, जो लगभग 9.1 करोड़ से year on year basis 12.5 crore तक हो चुकी है, जो सिग्निफिकेंटली बहुत ही ज़्यादा बड़ी है और क्वार्टर टू क्वार्टर मैनेज होते हुए देखने को मिल रही है 13.4 से 12.5। तो यहाँ पे भी 1 करोड़ के आसपास के हमारे को 1000 करोड़ के आसपास के हमारे को डिफरेंसेस देखने को मिल रहे हैं। तो वहीं अगर इनके नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की बात करें तो ये भी मैनेज होते हुए अच्छे से देखने को मिल रहे हैं, जो इस बारी लगभग 9.4 करोड़ के थे, जो पिछले साल 11.6 करोड़ के थे और वहीं पिछले क्वार्टर में 11.8 के थे। तो ये 11 पॉइंट से सीधा 9.4 करोड़ आए हैं, तो ये अच्छा खासा इन्होंने प्रोविजंस नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स को कवर करते हुए मेरे को देखने को मिल रहा है, जो एक कहीं ना कहीं अच्छी बात है। और जिसकी वजह से अगर इनके प्रॉफिट्स की बात करें, प्रॉफिट फॉर द पीरियड की बात, तो भैया कंपनी की इस बारी प्रॉफिट 4.1 करोड़ हमारे को देखने को मिल रहे हैं, जो इस पिछली बारी 3.5 थे पिछले क्वार्टर में और उससे पहले 2.3 थे, तो डबल ही ऑलमोस्ट 2.3 से 4.1 इनके प्रॉफिट्स जंप किए हैं year on year basis and quarter to quarter basis भी अच्छा खासा हमारे को जंप देखने को मिल रहा है, जो शानदार परफॉर्मेंस एसबीआई ने दिखाया था। डिस्पाइट इसके रिजल्ट्स अच्छे हैं, आज मोमेंटम मिस किया, उसके बारे में बात करेंगे। उससे पहले हम कंसोलिडेट रिजल्ट्स देख लेते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे टोटल इनकम पॉइंट नंबर थ्री तो टोटल इनकम आप देखोगे तो ये हमारे क्वार्टर टू क्वार्टर डिफरेंसेस यहाँ पे हमारे को ज़्यादा डिफरेंसेस देखने को मिल रहे हैं। 87.9 करोड़ इस बारी के इनकी इनकम रही है अगेंस्ट जो पिछले क्वार्टर के थे 94.2 और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ती हुई नजर आई 83.2 करोड़ से 87 87.9 करोड़। तो ये सिग्निफिकेंस इंक्रीज हुई है। और एक्सपेंसेस की बात करें तो एक्सपेंसेस इस बारी के 69 यहाँ पे अच्छे खासे बढ़ गए हैं। आप देखें तो लगभग 10 पॉइंट्स बढ़ गए हैं स्टैंड अलोन और कंसोलिडेट में, और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी ये स्लाइटली इंक्रीज हुए हैं और क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस में मैनेज होते हुए हमारे को देखने को मिल रहे हैं। तो अगर देखें तो हम एक्सपेंसेस इन्होंने ऑलमोस्ट कंसोलिडेटेड में भी अपने इम्प्रूव ही किए हैं, क्योंकि आप यहाँ पे देखोगे टोटल इनकम के साथ अगर आप देखोगे 83.27 से जब 68.3 के एक्सपेंसेस थे तो जहाँ 87 की इनकम हुई वहाँ 69.5 पहुँच गए। तो यहाँ पे एक्चुअल में वन पॉइंट का ही डिफरेंसेस देखने को मिल रहा है और यहाँ पे लगभग फोर पॉइंट का डिफरेंसेस देखने को मिल रहा है। तो एक्सपेंसेस भी अच्छे से मैनेज होते हुए हमारे को देखने को मिले। वहीं कर लेते हैं इनके पॉइंट नंबर एट की बात, जो कि है प्रोविजंस अदर देन टैक्सेस के बारे में। तो इसमें भैया ईयर ऑन ईयर बेसिस पे प्रोविजंस 14.9 करोड़ से पहुंच चुके हैं 18.4 और क्वार्टर टू क्वार्टर भी बढ़ते हुए नजर आए हैं 17.7 से 18.4। तो प्रोविजंस अदर देन टैक्सेस में इन पे बढ़ोतरी देखने को मिली है। अब करते हैं नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स की बात। तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स भैया ईयर ऑन ईयर बेसिस की अगर हम बात करें तो ये हमारे को यहाँ पे देखने को मिल रहा है 11.8 से 9.6 के आसपास, और वहीं क्वार्टर टू क्वार्टर 12.0 से लगभग 9.6। तो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स में इनकी अच्छी खासी रिकवरीज देखने को मिल रही है, लगभग डिक्लाइन ही हमारे को देखने को मिल रहा है। डिस्पाइट ऑफ that इनके रिजल्ट्स भी अच्छे रहे हैं, प्रॉफिट्स भी अच्छे रहे हैं। पीरियड के पीरियड के अगर प्रॉफिट्स की अगर बात करें तो लगभग यहाँ पे हमारे को कैलकुलेट होके देखने को मिल रहा है, जो पॉइंट नंबर हमारा सतारह है four thousand seven hundred seventy six crore के आसपास जो क्वार्टर टू क्वार्टर में डिक्लाइन है and year on year basis में ऑलमोस्ट हमारे को जंप देखने को मिला है। तो मार्केट को भैया कंसोलिडेट रिजल्ट्स पे इन्होंने फोकस किया है, जहां पिछली बार इनके 6.9 करोड़ के प्रॉफिट्स थे और इस बार के प्रॉफिट्स में गिरावट देखने को मिली है क्वार्टर टू क्वार्टर में, और ईयर ऑन ईयर बेसिस में सिग्निफिकेंस हमारे को जंप देखने को मिली है 4.7 से 2.9 के पिछली बारी के इनके प्रॉफिट्स थे। तो भैया इनके कंसोलिडेट के रिजल्ट्स थोड़े से क्वार्टर टू क्वार्टर वीक पड़े हैं, ईयर ऑन बेसिस तो इनके अच्छे खासे जंप देखने को मिला, बल्कि स्टैंड अलोन में अगर बात करें तो यहाँ पे क्वार्टर टू क्वार्टर में भी अच्छी खासी जंप हमारे को देखने को मिली थी लगभग 600 करोड़ के आसपास। तो कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स को लेकर मार्केट कहीं ना कहीं इसमें रैली मिस कर गई, ये तो पहला रीज़न था। और दूसरे रीजंस भी आपके साथ रखना चाहूँगा कि आज मार्केट में क्यों रैली मिस हुई एसबीआई में despite of this good results. तो पहले शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास मार्च का और यहाँ पे हमारे पास जून का है। तो आप देखोगे प्रमोटर्स मात्र पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट की होल्डिंग मार्च टू जून में इंक्रीज़ करते हुए नजर आए। म्यूचुअल फंड ऑलमोस्ट अपना माल थोड़ा बेचते हुए नजर आए। और अगर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन होल्डिंग्स की बात करेंगे तो ये थोड़ा माल खरीदते हुए नजर आए twenty four point five five से twenty four point six nine. और वहीं फॉरेन इंस्टीट्यूट्स की बात करें, इंस्टीट्यूशन होल्डिंग्स की बात करें तो ये भी माल बेचते हुए आए। मार्च में इनकी 9.58 थी और अब रह चुकी है 7.90। एंड अदर पार्टीज़ हम जैसे जिसमें आते हैं उसमें होल्डिंग्स लेते हुए इंक्रीज़ करते हुए 8.23 से 9.75। तो अगर इसकी हम शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देखें तो कहीं ना कहीं इसमें माल ज़्यादा बेचते हुए हमारे को देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करेंगे द्वारा फॉरेन इंस्टीट्यूशन होल्डिंग्स के द्वारा अच्छा खासा मेल माल बेचा गया है, ऑलमोस्ट वन परसेंट से ज़्यादा का माल बेचा गया है। और ख़रीदारी में इतनी बड़ी ख़रीदारी सिर्फ अदर पार्टीज़ की है जिसमें हम जैसे नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स भी आते हैं। और वहीं अगर पिछले एक मंथ की बात करें तो एज ऑफ now Sensex में 6.27 परसेंट की तेज़ी रही है और शेयर में मात्र पाँच परसेंट की तेज़ी रही है। और वहीं अब आ चुके हैं हम इसके चार्ट्स पे, तो चार्ट्स पे सपोर्ट लेता हुआ देख दिख रहा है अपने 20 एंड 50 डेज़ की ईएमएस के आसपास। हंड्रेड बहुत ऊपर रह चुका है, 200 तो बहुत ऊपर है। तो इसमें सिग्निफिकेंस रैली आई नहीं है और कहीं ना कहीं यहाँ पे थोड़ा ब्रेकआउट भी देखने को मिला था हमारे को। अगर आप गौर से देखोगे तो अगर इस ट्रेंड को फॉलो करोगे तो यहाँ पे ब्रेकआउट भी देखने को मिला था और शेयर उसके बाद थोड़ा नीचे भी एक खिसकता हुआ नज़र आया, पर सपोर्ट लेता हुआ अपने 20 एंड 50 डेज़ की ई एम आई पे लेता हुआ। अब दूसरी बात आपके साथ रखना चाहूँगा, आज जब इसके रिजल्ट्स आए पाँच मिनट के चार्ट पे आ चुके हैं और आपकी आज की डेट देख सकते हो इकतीस सात। तो आप देख सकते हैं रिजल्ट ऑलमोस्ट इसकी टाइमिंग थी दो बजकर पैंतीस मिनट के आसपास इसके रिजल्ट्स है। सिग्निफिकेंस उछाल भी देखने को मिला एकदम से, फिर गिरावट भी देखने को मिली। तो मार्केट इसमें कंफ्यूजन में ही रह गया कि इसकी consolidate results quarter to quarter basis पे इसमें मूवमेंट देखने को मिले या इसके स्टैंड एंड रिजल्ट जो बेहतरीन रहे हैं उसके ऊपर ये मोमेंटम दे। तो क्या हुआ, यहाँ पे बायर आ गया 190 के आसपास जो इसको ऊपर खींचने लगा और 194 के आसपास अच्छा सेलर आ गया जो इसको यहाँ से नीचे पीटने लगा। तो भैया इसके बीच में बहुत देर फाइट होते गई। रिजल्ट्स को कम से कम अगर आप देखो पाँच मिनट की कैं, कैंडल मैंने फ्रेम लगाया है तो almost half an hour forty five minutes हो गए थे, ये इसी के बीच में घूमता हुआ नजर आ रहा था, मतलब एक रेंज बाउंडेड हो गया था 194 के ऊपर ये शेयर जा नहीं रहा था। और ये वीडियो मैं पहले ही बना रहा हूँ, मार्केट क्लोजर से। तो यही इसमें एक क्लोजर पॉइंट रहेगा कि जो 194 का अगर ये पॉइंट टूटता है और इसके ऊपर क्लोजिंग हमारे को देखने को मिलती है तो इसमें थोड़ी बहुत तेज़ी देखने को मिलेगी। डिस्पाइट इसमें यहाँ पे सेलर एक्टिवेट है और यहाँ पे बायर एक्टिवेट है। और वहीं अगर आप इसकी ऑर्डर बुक दिखाऊँ मैं आपको तो आपको दिखेगा 194 के आसपास दिख रहा है, चार लाख अट्ठाईस हज़ार के पास ऑर्डर लगे हुए हैं। अगर आप देखोगे सबसे ज़्यादा यही है ऑर्डर लगे हुए। ये इस ऑर्डर को क्लियर नहीं कर पा रहा। ये ऑलमोस्ट जब मैं देख रहा था इसको रिजल्ट्स के दौरान, जैसे ही मेरे को रिजल्ट्स पता लगा कि भैया किस तरह को मूवमेंट आएगा, मैं भी मोमेंटम में चला जाऊँ, पर इसमें मोमेंटम ही नहीं दिखा। हर बार ये 94 से ऊपरली तरफ से रिजेक्ट हो जा रहा था और नीचे को ये जा नहीं रहा था। नीचे को भी अच्छी खासी बाइंग देखोगे तो आप वन नाइन्टी टू फिफ्टी पैसे के आसपास एक लाख के ऊपर के ऑर्डर हमारे को देखने को मिल रहे हैं। पूरी रो में ये हाईएस्ट है। तो ये जो प्राइस देखोगे तो आप इसी रेंज में बाउंडेड होता हुआ नजर आया। आप ये ऑर्डर बुक देखोगे, ये ऑर्डर बुक 9250 और 194, तो आप देखोगे यहाँ 192.50 और ये 94 का ये जो है लेवल है, बस ये इसी में प्राइस अटक गया और उसके बाद पूरा मोमेंटम ख़त्म हो गया। भैया रिजल्ट्स आ गए तो एक घंटा हो गया, वह फोर्टी फाइव मिनट हो गया, अभी मोमेंटम दे रहा है तो मैं इस शेयर से हट ही गया, मेरी नज़र हट गई। मैं सोचा आपको पहले इन्फॉर्म कर दूं और मार्केट क्लोजर से पहले आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं। अगर कहीं को इसमें हमारे को ब्रेकआउट दिखे तो वहीं को पॉसिबिलिटीज़ हमारे को ज़्यादा नज़र बनती हुई आएगी इसकी फ्यूचर ट्रेडिंग में भी कि प्राइस किधर को ट्रैवल करेगा। और ये तो थी इसकी।